नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं बुध का खास राशि परिवर्तन। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. बुध अपना घर 25 मई 2020 को फिर से पाएगा, अर्थात वृषभ से मिथुन में बुध का प्रवेश होने जा रहा है। लंबा समय बिताएंगे। सामान्य रूप से 24-25 दिन का संचरण करने वाले इस बार 2 अगस्त तक यहां पर विद्यमान रहेंगे। तो 25 मई से 2 अगस्त तक लगभग, जब तक राहु यहां पर है, मान लीजिए एक महीना और राहु रहेगा मिथुन में, तब तक बुध और राहु का मिलन रहेगा। आज हम बुध के राशि परिवर्तन का हर राशि पर प्रभाव का चर्चा करेंगे और इसके बाद 25 मई से 2 अगस्त के बाद एक कार्यक्रम और मैं बुध पर करूंगा कि बुध राहु की युति का फल क्या मिलेगा। रोचक विषय रहेगा, ध्यान दीजिएगा। राहु और ताकतवर होने जा रहा है, राहु के पास और ताकत आ जाएगा, बुध का सानिध्य प्राप्त करेगा। चलिए बताते हैं मेष से लेकर के मीन तक बुध के इस खास राशि परिवर्तन का असर हर राशि पर क्या पड़ने वाला है। सबसे पहले मेष राशि, आपके अंदर दुस्साहस की वृद्धि होगी, आप कुछ ज्यादा झगड़ालू हो जाएंगे। मेष वालों के लिए यह समय अगस्त तक का समय आत्मनियंत्रण का है। अगस्त तक अगर आपने आत्मनियंत्रण नहीं किया तो लेने के देने पड़ जाएंगे, क्योंकि यह आपके लिए ही घातक होगा। खष्ठेश होने का भी दंश इसको लगेगा। तो मेष वालों को विशेष रूप से मैं सावधान करना चाहूँगा कि यह परिवर्तन आपके लिए कतई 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 ठीक नहीं है। जहां भी नुकसान होगा सिर्फ आपके गुस्से की वजह से होगा, तो जितना हो सके अपने गुस्से पर आपको काबू रखने की आवश्यकता है। वृषभ राशि, धन की बेतहाशा वृद्धि होगी, अच्छा आर्थिक लाभ मिलेगा आपको। आपके पास किसी का रुका पैसा भी वापस आएगा। कुटुंब में, परिवार में कुछ खुशहाली मिलेगी, लेकिन बच्चों पर धन खर्च हो सकता है, बच्चों को चोट चपेट की संभावना बन सकती है। मिथुन राशि, एग्रेशन बढ़ेगा, कमाई बढ़ेगी, धन का लाभ होगा, कई रुके हुए प्रोजेक्ट आपके पूरे हो जाएंगे, कोई दोस्त यार मित्र बहुत करीब से मदद करेगा। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए बाहरी लोगों से धोखा मिलने की संभावना प्रबल हो रही है। लंबी यात्राएं विशेष लाभ देंगी। कहीं यात्रा के द्वारा कुछ विशेष धन का लाभ भी होगा। बाहर विदेश आदि जाने के लिए विचार कर रहे थे तो समय बहुत अनुकूल रहेगा।
सिंह राशि, आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। सिंह राशि वालों के लिए लाभ के तमाम अवसर पैदा करेगा। नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन हो सकता है, लेकिन बॉस के साथ कुछ विवाद अकस्मात पैदा होने की संभावना बन सकती है। कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सावधान रहने की आवश्यकता है। कन्या राशि, झगड़े, लड़ाई, कार्य क्षेत्र में विवाद, पिता के स्वास्थ्य की चिंता, आर्थिक क्षति, रोगों पर धन का नाश इत्यादि संभव है। तुला राशि, तुला के लिए यह स्थिति नवम भाव में होने के कारण यात्रा के द्वारा कुछ चोट चपेट की संभावना है। कट्टर धर्मिता के कारण कुछ कष्ट मिल सकता है। हठ और जिद की वजह से भी कुछ तकलीफ की संभावनाएँ बनती हैं। परिवार में विसंगतियां आ सकती हैं, सेपरेशन हो सकता है, भाई भाई में विवाद, भाई बहन में विवाद, बहन बहन में विवाद, बहन माता पिता भाई आदि में विवाद, पार, पार, पारिवारिक सेपरेशन की स्थिति आ सकती है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए हर प्रकार से ध्यान दीजिएगा, अष्टम भाव में यह योग बन रहा है, लिहाजा गुप्त विद्याओं में रुचि जगेगी, गुप्त शक्तियों में बढ़ोतरी होगी, धन का लाभ मिलेगा। कुछ अदृश्य शक्तियां आपको कैच कर जाएंगी, टच कर जाएंगी। अष्टम भाव में आपके वृश्चिक राशि से अष्टम भाव में मिथुन राशि का बुध और राहु बहुत सकारात्मक होने जा रहा है। धनु राशि, धनु राशि के सप्तम भाव में यह स्थिति पति पत्नी के बीच आग भी लगाएगा, पानी भी डालेगा। पार्टनरशिप टूट सकती है, लेकिन बहुत शालीनतापूर्वक। अलगाव हो सकता है, बहुत शालीनतापूर्वक। मतलब यह है कि बैलेंस बनाएगा बुध। राहु जो दिक्कत पैदा किया था, बुध आकर के वहां पर साफ सफाई करेगा। मकर राशि, आपके लिए कुछ मुसीबतें अकस्मात आ सकती हैं और यह मुसीबत छठे भाव में आ रही है, लिहाजा गुप्त शत्रुओं से सावधान रहने की आवश्यकता है, अनावश्यक खर्चों से बचने की आवश्यकता है, रोगों पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए यह समय शिक्षा क्षेत्र, प्रेम संबंध और संतान, इन तीन क्षेत्रों में बहुत सतर्कता के साथ कदम बढ़ाने की आवश्यकता पर जोर देना होगा। पढ़ाई में मन कम लग पाएगा, लेकिन आपका एक कॉन्शियस, एक आत्मा कहेगी कि नहीं, पढ़ना भी चाहिए। संतान को लेकर के कुछ अचानक से चिंता आएगी, खासतौर पर कुंभ राशि की के ऐसे लोग जिनकी बेटियां हैं, जो सयानी हो रही हैं, उनके पथभ्रष्ट होने की संभावना को प्रबलता मिलेगी। अगर आपकी राशि कुंभ है और आपकी बेटी सयानी है, 17-18 वर्ष की है, तो उसके भटकाव की संभावनाएं अगस्त तक 100% बनी हुई हैं, देख लीजिएगा चाहे आप।
मीन राशि, मकान, जमीन, वाहन आदि के बड़े विवादों से मुक्ति मिलेगी और सब कुछ बहुत सामान्य रूप से चलेगा। जो कुछ भी तनाव की स्थिति थी वो सब कुछ अब दूर होने जा रही है, लिहाजा आपको कहीं से भी चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। तो मित्रों, बुध और राहु की युति का ये फल हमने बताया, जो कि बुध मिथुन राशि में अपने घर के आ रहे हैं। यहाँ पर इनको राहु का सानिध्य मिला है, लिहाजा हमने जो फल बताया है यह बहुत सटीक और विश्लेषणात्मक है। विश्लेषणात्मक फलित हमने आपको बताया और अब हम उपाय बताते हैं। बुध खास तौर पर राहु का एक खास नक्षत्र इसमें पड़ता है आर्द्रा, और राहु का साथ इसको पहले से ही है, वहां पर विद्यमान था। लिहाजा एक मंत्र हम बताते हैं, ओम बुम रांग राहवे बुधाय नमः। ओम बुम रांग राहवे बुधाय नमः। अभी अभी हमने बना दिया ये मंत्र। अब इस मंत्र का जाप आप करिए। राहु और बुध को मिला दीजिए। गौमूत्र का सेवन करिए, गौमूत्र का छिड़काव करिए। पत्थर सत्यानाश करते हैं, अंगुलियों में कोई पत्थर ना पहनिएगा। ये हमारी हमेशा से आप लोगों को हिदायत रही है और प्रार्थना रहा है। नॉनवेज मत खाइएगा, पत्थर ना पहनिएगा, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए। बुध राहु की युति का ज़्यादा दोष नहीं लगने पाएगा। हमें अनुमति दीजिएगा। आप लोग प्रसन्न रहें, खुश रहें, हंसते रहें। नमस्कार, श्री राधे।